विगत 22 अप्रेल को तिन सुकिया शहर में चक्रवाती तूफान ने जो तबही मचाई उसके स्मरण मात्र से जेहन में बिजली सी कौन जाती है महस चंद मिंटों के चक्रवाती तूफान ने कई लोगों से उनके घरों की छटे चीन ली तो कईयों के घरों को पूरी तरह सिक्षति ग्रस्त कर दिया तिन सुकिया शहर के लाल बंगला इलाके के चक्रवाती तूफान पीईट लोग आज अपने नगर पार्शत अशोक अग्रवाल को लेकर नगरपाले का कार्याले पहुँचे उनका कहना था इतने दिन भी चाने के बाद भी अभी तक ना तो गिरे हुई पेट को अभी तक हटाया गया है ना ही अन्य प्रकार की कोई सरकारी सहायता उन्हें मिली है स्थानिय लोगों की समस्याओं को लेकर वाड नमबर 10 के नगर पार्शत अशोक अग्रवाल भी स्थानिय लोगों के साथ खड़े दिखाए दिये नगर पार्शद अशोक अग्रवाल की जुबानी सुने क्या है स्थानिय लोगों की लोगों की वेदना को यहां परगट करने के लिए आए है यहां जो 22 तरिक को भेंकर तुफान आया और उस तुफान से छतिक रस्त हुए जितने भी घर है और उन घर में रहने वाले लोग उनकी जो बेदना है उसको परगट करने के लिए आये हैं और आपको मालूम होना चाहिए कि आज आप जाकर वहां देखेंगे आज भी ऐसी स्थिति है कि लोगों का घर उस पेड़ के नीचे दबा हुआ है आज वो अपने घर में फिर से नहीं जा पा रहे हैं उनके घर का जो सारा समान है और नीचे दबा हुआ है वो इसकूल नहीं जा रहे है क्योंकि वो नीचे दबी हुई है खाने बनाने का समान नीचे दबा हुआ है मैंने पूर्ण रुपेन छतिगरस्त उनका घर हो चुका है और परसासन ने अपना काम किया दो-तिन दिन, चार दिन, पास दिन उनको ऐसा लगा कि सारा काम हो गया लेकिन मैं परसासन से अनरोध करता हूँ कि आपका सारा पूरा काम हुआ नहीं है आप अभी भी जाकर देखिए आपका काम करने के लिए बहुत काफी है लोगों को जो विस्तापित हो गए है घरों से उनको फिर से अस्तापित किया जाए और उनको जो सरकार से आने वाला अनूदान है उनको मिलना चाहिए ताकि यदि कि सरकार चाहती है गरीबों की सेवा कर सरकार चाहती है लोगों की छती पूर्ती करे लेकिन अभी तक परसासन इसमें देरी क्यों कर रहा है अधिकारी हमारे देरी क्यों कर रहा है उसका सवाल का जवाब हमें चाहिए